नमस्कार, अब आप मुख्य समाचार सुनिए। मध्य प्रदेश में दो महिलाओं के साथ दरिंदगी, तीन लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज। झारखंड में 21 से 50 वर्ष की महिलाओं को हर महीने मिलेंगे एक हजार रुपये। हिमंत बिस्व शर्मा ने झारखंड के सीएम को कहा धन्यवाद। सुप्रीम कोर्ट पहुंचा यूपी में कांवड़ रूट पर दुकानदारों के नामों को लिखे जाने का मामला, कल होगी सुनवाई। समाचार अब विस्तार से। मध्य प्रदेश के रीवा में दो महिलाओं को जिंदा दफन करने के मामले में पुलिस ने कार्रवाई की है। पुलिस ने भारतीय दंड संहिता के तहत तीन आरोपियों के खिलाफ एफआईआर दर्ज की है। पुलिस का कहना है कि ये एक पारिवारिक विवाद है। इस मामले में पुलिस ने डंपर को जब्त कर लिया है। फिलहाल एक आरोपी को पुलिस ने हिरासत में ले लिया है और बाकी दो आरोपियों की तलाश की जा रही है। दरअसल जमीन विवाद का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा था। इसकी सूचना मिलते ही पुलिस बल मौके पर पहुंची। जानकारी के मुताबिक विवादित जमीन पर सड़क बनवाने को लेकर विवाद चल रहा था। आरोपी हाईवा से मोरम लेकर वहां पहुंचा था। पीड़ित महिलाओं ने डंपर चालक को मोरम गिराने से मना किया। जब डंपर चालक ने दोनों की बात नहीं मानी तो वे डंपर के पीछे मुरुम गिरने के स्थान पर बैठने लगी। इसी बीच अचानक डंपर चालक ने तेजी से मोरम गिरा दिया और दोनों महिलाएं मुरम में दबने लगी। तभी मौके पर मौजूद ग्रामीणों ने उन्हें बाहर निकालकर अस्पताल पहुंचाया। झारखंड में 21 से लेकर 50 वर्ष की महिलाओं को हर महीने एक हजार रुपये मिलेंगे। इस बारे में आंगनबाड़ी केंद्रों से इसका फॉर्म दिया जाएगा। मुख्यमंत्री बहन बेटी माई कोई स्वावलंबन प्रोत्साहन योजना के तहत ये लाभ दिया जाएगा। जानकारी के मुताबिक आवेदन पत्र आंगनबाड़ी के माध्यम से निःशुल्क दिया जाएगा। आंगनबाड़ी सहायिका सेविका अपने अपने क्षेत्र में घर घर जाकर महिलाओं को चिन्हित कर आवेदन उपलब्ध कराएंगी। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने मुसीबत के समय असम की तरफ मदद का हाथ बढ़ाया। इसके बाद असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्व शर्मा ने झारखंड के मुख्यमंत्री को थैंक यू कहा। दरअसल इन दिनों असम बाढ़ की वजह से ज्यादा प्रभावित है। लोगों को बाढ़ की वजह से काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। इस दौरान कई लोगों की मौत भी हो गई। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने असम के लिए दो करोड़ रुपए की सहायता राशि का ऐलान किया। इस पर असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्व शर्मा ने कहा कि झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने पूर्वोत्तर राज्य के बाढ़ के प्रभावित लोगों की मदद के लिए दो करोड़ रुपए देने की घोषणा की है। उनके इस कदम के लिए हिमंत बिस्व शर्मा ने हेमंत सोरेन और झारखंड के लोगों का आभार जताया। उत्तर प्रदेश में कांवड़ रूट पर पड़ने वाले दुकानों पर दुकानदारों के नाम लिखे जाने वाला मामला अब सुप्रीम कोर्ट पहुंच गया है। कोर्ट में याचिका दायर कर उत्तर प्रदेश के आदेश को चुनौती दी गई है। कोर्ट अब इस मामले पर सोमवार को सुनवाई करेगा।
दरअसल यूपी सरकार ने पिछले दिनों आदेश दिया था, जिसमें कांवड़ रूट पर पड़ने वाले भोजनालय समेत अन्य सभी दुकानों के बाहर दुकानदारों के नामों का लिखा जाना अनिवार्य कर दिया गया था। समाचार समाप्त हुए। नमस्कार। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। हमें आपके कमेंट का भी इंतज़ार रहेगा।